yerishtakyakehlatahai कि आने वाले एपिसोड में हम देखेंगे कि करिश्मा को अब इस बात से बहुत ज़्यादा बुरा लग रहा है कि उसको जब सारी ज़िम्मेदारी दी गई थी, फिर उससे इस तरह से बात क्यों की जा रही है। नक्श बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है नैतिक की डांट सुनने के बाद, और जबकि गलती उसी खुद की है, लेकिन फिर भी वो वहाँ पर रुकता नहीं और तुरंत ही वहाँ से भाग जाता है। यश भी उसके पीछे पीछे उसके साथ जाता है। जैसे ही वो जाता है, उसके बाद नैतिक सबसे कहने लगता है कि देखा ना आप लोगों ने, कितना ज़्यादा ज़िद्दी हो गया है ये। उसको अच्छे से पता है कि अरे एक से नहीं बात मनवा सकता तो किसी दूसरे से तो मनवा ही लेगा। घर वाले सब उससे प्यार करते हैं तो कोई ना कोई तो उसकी बात मान ही लेगा। इसी के चलते इतना ज़्यादा ज़िद्दी होता जा रहा है कि अपनी बात मनवाने के लिए किसी से कैसे भी बात कर सकता है, कुछ भी बोल सकता है। तब ये सब बात बोल ही रहा था, तब देवयानी कहती है, बच्चे ऐसे ही होते हैं, लेकिन नैतिक को गुस्सा आ रहा है बहुत ज़्यादा। तभी करिश्मा बोल पड़ती है कि I am sorry to से भैया, लेकिन अगर ज़िद्दी नक्श है तो ज़िद आप भी तो कर रहे हैं। क्या इस तरह से आपको उससे कहना चाहिए था? अरे आपने तो उसका बर्थडे ही स्पॉइल कर दिया। आप कहते हैं ना कि आप उसकी खुशी के लिए ये सब कर रहे हैं, लेकिन कहाँ खुशी के लिए कर रहे हैं? आप तो सब स्पॉइल करे दे रहे हैं। नैतिक कहता है कि तुम्हारे कहने का क्या मतलब है? एक माँ बाप से ज़्यादा अपने बच्चे की खुशी और कौन चाहेगा करिश्मा? और मुझे एक बात बताओ कि अगर बच्चा कोई ज़िद कर रहा है और वो बात गलत है तो क्या हमें उसे बढ़ावा देना चाहिए? ये नहीं तुम्हारी तरह कि अपने साइड करने के लिए उसकी हर ज़िद को मान लिया जाए। करिश्मा बोल पड़ती है एकदम से गुस्से में कि what do you mean by कि मैं उसे अपनी साइड कर रही हूँ, मैं तो नक्श की खुशी चाहती हूँ। तभी नैतिक कहता है कि उसकी बात को इस तरह से मान लेना या अपने साइड करना और नहीं है तो फिर और क्या है करिश्मा, और बच्चों को कैसे पालना है ये मुझे तुमसे सीखने की तो ज़रूरत नहीं है। तभी एकदम से अक्षरा भी बीच में बोलने की कोशिश करती है तो वो उसे भी चुप करा देती है। देवयानी कहती है कि करिश्मा ये क्या है, किस तरह से तुम अपने जेठ से बात कर रही हो? करिश्मा कहती है कि इसमें जेठ वाली बात कहाँ से आ गई मॉम, ये एक सिंपल कॉन्वर्जेशन हो रहा है। भाभी माँ कहती हैं लेकिन करिश्मा बात करने का बड़ों से एक तरीका होता है। ये बात सुन के वो एकदम से चुप तो हो जाती है, लेकिन अभी भी वो चुप नहीं रह पाती। नाराज बनना उससे कहते हैं कि करिश्मा बेटा नैतिक बिल्कुल ठीक कह रहा है, अगर हम लल्ला की हर बात को मानेंगे, हर जिद उसकी पूरी करेंगे तो ये उसके लिए ठीक नहीं है। तब वो बोलती है कि अगर ऐसा ही था तो फिर मुझ पर रिस्पॉन्सिबिलिटी क्यों डाली, मुझे ये सब जिम्मेदारी क्यों दी कि सब कुछ मैं अपने तरीके से कर सकती हूँ। अगर ऐसा था तो आप लोगों को मुझे ये काम देना ही नहीं चाहिए था। नैतिक कहता है कि अच्छा, लेकिन अभी तो तुम बीच में ही सब कुछ छोड़ छाड़ के चली गई थी, तब तुम्हें इस बात का ख्याल नहीं आया, क्या वो सही था करिश्मा? तभी करिश्मा आगे कुछ बोल पाती, तभी बीच में अक्षरा बोल पड़ती है कि ये सब क्या हो रहा है, ये बात कहाँ से कहाँ जा रही है, ये सब बीच बीच में ही प्लीज़ बंद कर दीजिए, चुप हो जाइए आप दोनों। जब वो ऐसा कहती है, नैतिक को भी खराब लगता है किस तरह से करिश्मा ने उससे बात की, वहाँ से चला जाता है। करिश्मा भी अब चुप हो जाती है, अक्षरा को कुछ समझ ही नहीं आ रहा होता है। वहीं दूसरी तरफ नक्श बहुत ज़्यादा उदास बैठा है अपने कमरे में और गुस्सा भी। तभी अक्षरा उसके पास आती है, वो उससे कहता है यश से कि मम्मा से कह दे कि मुझे उनसे कोई बात नहीं करनी है।
अक्षरा कहती है कि यश, अपने दोस्त से बोलो कि मुझे तो उससे बात करनी है। डुगू, बेटा आपने भी तो गलत बात की ना, इस तरह से आपने बोला, क्या वो ठीक था? नक्श बोलने लगता है कि नहीं मम्मा, मुझसे कोई भी प्यार नहीं करता है। जब करिश्मा चाची ने रिस्पॉन्सिबिलिटी ली कि वो ही मेरा बर्थडे सेलिब्रेट करेंगी तो पापा ने उनको भी डांट दिया और मुझको भी डांट दिया सबके सामने। मुझसे कोई प्यार नहीं करता, मैं जानता हूँ कि मेरी बर्थडे पार्टी होगी ही नहीं। अक्षरा उसे समझाने की कोशिश कर रही है कि नहीं डुगू बेटा, ऐसा नहीं है, आप क्यों ऐसा सोच रहे हो? और फिर आपकी पार्टी तो हम कर ही रहे थे ना। तब वो कहता है कि मम्मा, मैं तो आपकी सारी बात मानता हूँ ना, आप हमेशा जो कहती हैं मैं वही करता हूँ। आप कहती हो पूजा करो तो मैं पूजा करता हूँ, हमेशा रिस्पेक्ट से बात करो वो भी करता हूँ, आप जो जैसे कहती हो वही करता हूँ। लेकिन अगर इस बार मैं अपना बर्थडे बाहर सेलिब्रेट करना चाहता हूँ तो इसमें क्या प्रॉब्लम है? मुझे एक बात बताओ मम्मा, जब आप हमेशा कहती हो कि हमें हमारा बर्थडे और घर परिवार के साथ सेलिब्रेट करना चाहिए, तो वो भी तो अब तक करते आया हूँ। जब पापा नींद से उठे थे तब आपने भी तो कितना बड़ा सेलिब्रेशन किया था ना मम्मा। क्या आप मेरे लिए सेलिब्रेशन अब तब करोगी जब मैं भी बहुत ज़्यादा लंबी टाइम के लिए नींद में सो जाऊंगा? वो ऐसा बोलता है एकदम से और अक्षरा को भी यहाँ पे गुस्सा आ जाता है। वो कहती है उसे डांटते हुए कि डुगू, ये सब कैसी बातें करने लगे हो, ये सब बातें आपके दिमाग में आई कैसे? तभी वो जोर से चिल्लाते हुए बोलता है अक्षरा से कि मम्मा आप बहुत गंदी हो, चली जाओ यहाँ से और मुझे आपसे कोई बात नहीं करनी। वो उसे समझाने की कोशिश करती है लेकिन वो कुछ नहीं सुनता और उस पर चिल्लाने ही लगता है। अक्षरा मायूस होकर वहाँ से चली जाती है, उसे कुछ समझ नहीं आ रहा। वहीं दूसरी तरफ आग में घी डालने का काम रुक्मणी करती है और करिश्मा से कहती है कि तुमने जो कहा वो तो सब कुछ बिल्कुल सही था, लेकिन मुझे समझ नहीं आता ये लोग समझते क्यों नहीं। करिश्मा कहती है कि पता नहीं सबको क्या दिक्कत है। तब वो कहती है कोई बात नहीं बेटा, ये लोग हैं ही ऐसे। तभी वहाँ करिश्मा का कोई पैकेट देने के लिए देवयानी आ जाती है और देवयानी को देखते ही करिश्मा वहाँ से उठ के चली जाती है और उसके जाते ही रुक्मणी फिर से अपनी चाल पलट लेती है और देवयानी से ये कहती है कि अरे बच्ची है देवयानी बहन, आप चिंता मत करिए, मैं तो उसे समझा ही रही थी कि घर गृहस्थी में ऐसी सब बातें होती ही रहती हैं। रुक्मणी जब ये कहती है, लेकिन कुछ कुछ बातें शायद देवयानी ने सुन ली थी, तो देवयानी उससे कहती है कि जी जी रुक्मणी बहन, आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं और हम आपसे यही आशा करते हैं कि आप बात को बिगाड़ेंगी नहीं बल्कि उसे संभाल लेंगी। वहीं दूसरी तरफ वर्षा और शौर्य जब घर पहुंचते हैं तो सारे घर वालों को सारी बात बताते हैं। वर्षा बहुत ज़्यादा उदास है इस बात से कि उसके केक वाली बात से कहीं इतनी परिस्थिति बिगड़ गई है। शौर्य उसे समझाते हुए कहता है कि नहीं वर्षा, इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं, बल्कि करिश्मा है ही ऐसी, सारी गलती उसी की है। अरे वो ऑफिस में यही सब करती है तो सोचो पता नहीं अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को संभालना उसे कब आएगा, तो घर में भी ये सब करती है। अनन्या कहती है कि आई डोंट लाइक करिश्मा चाची मम्मा, उन्होंने मेरे भाई की बर्थडे पार्टी स्पॉइल कर दी। वर्षा उसे समझाती है कि नहीं बेटा, बड़े लोगों के बारे में ऐसा नहीं बोलते। विशंबर कहते हैं कि हमें बच्चों के सामने ऐसी सब बातें नहीं करनी चाहिए, गलत असर पड़ता है। तभी राजश्री कहती है कि मैं क्या जमाई साहब को फ़ोन करके उनसे बात करूँ, एक बार समझाने की कोशिश करूँ कि बच्चे के संग इतनी सख्ती ना बरतें। दादी कहती हैं कि नहीं बड़ी बहू, ये तो दखल अंदाजी होगी और वैसे भी एक बच्चे के लिए उसके माँ बाप को ही निर्णय लेने दो कि उसको वो क्या देना चाहते हैं और क्या नहीं। दूसरी तरफ़ अक्षरा बहुत उदास बैठी है, तभी मोहित उसके पास आता है और उसे हंसाने की कोशिश करते हुए बातों ही बातों में ये पूछना चाहता है कि तो बताइए भाभी, क्या परेशानी है? आप मुझे नंदी समझ के सारी बात बता सकती हैं। हो सकता है आपकी बातें ऊपर तक भी पहुँच जाएँ। अक्षरा उससे कहना शुरू करती है कि नैतिक बहुत ज़िद्दी है मोहित जी और उनका बेटा बिल्कुल उन्हीं पर गया है, वो भी उसी तरह ज़िद्दी है और इन सब के बीच में मैं फंस जाती हूँ। मुझे समझ नहीं आता कि मैं पापा की साइड लूँ या फिर बेटे की साइड लूँ। क्या करूँ, मुझे तो कुछ समझ नहीं आता है। नैतिक समझते ही नहीं है। कभी कभी तो उसके साथ इतना ज़्यादा ज़िद्दी हो जाते हैं कि कोई बात मानना नहीं चाहते और कभी इतनी फ्रीडम दे देते हैं। I am so sorry Mohit ji, मैंने अपनी बातों से आपको भी परेशान कर दिया ना। जब वो ऐसे कहती है, तभी मोहित उससे कहता है कि नहीं भाभी, बिल्कुल भी नहीं। और फिर मैं तो आपका नंदी हूँ ना, या फिर आप मुझे अदृश्य दोस्त भी कह सकती हैं, जो आपकी बातें अब ऊपर तक पहुँचाएगा, क्योंकि मुझे यहाँ से अदृश्य होना पड़ेगा। दोनों इस बात से हंस पड़ते हैं। वहीं करिश्मा अपने रूम में है और कह रही होती है कि कमाल है इस घर के लोग भी। अरे जब मेरे से काम नहीं करवाना था तो मुझे इतनी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी दी क्यों? और अब जब सब कुछ बुक हो गया है तो मुझसे ही कह रहे हैं। नक्श की खुशी का भी किसी को ख्याल नहीं है। सब लोग मुझे नीचा दिखाना चाहते हैं और तुमने भी मेरा कोई साथ नहीं दिया नमन। तब नमन उससे कहता है, करिश्मा, मैंने हमेशा तुम्हारा साथ दिया है तो इस तरह से मुझे ब्लेम मत करो और मुझे प्लीज़ शांति रहने तो मुझे काम करना है। तब वो कहती है कि काम का टोंट मुझे मत मारो, मैं भी काम कर रही थी अब तक, लेकिन अब मेरे पास काम नहीं है। नमन उसे समझाने की कोशिश करता है, लेकिन करिश्मा तुमने जैसे ठाने बैठी है कि वो कुछ नहीं समझेगी। वो आगे कहने लगती है कि तुम भी अपने परिवार का ही साथ देते हो, मेरी तो तुम्हें बिल्कुल कुछ पड़ी ही नहीं है, मुझे भी तो शांति चाहिए अपनी ज़िंदगी में। ऐसा लगता है कि जैसे शादी करके कितना बड़ा गुनाह कर दिया, न शादी होती और ना ही ये स्ट्रेसफुल लाइफ होती। नमन उससे फिर से कोशिश करता है कहने की, मैं बस अपना यहाँ काम करने की कोशिश कर रहा हूँ करिश्मा, लेकिन करिश्मा फिर से उसे बोलना शुरू कर देती है और शांत होने का नाम ही नहीं लेती। अंत में वो खुद ही शांत हो जाता है हार कर।
शांत हो जाता है।
वहीं दूसरी तरफ़ मुस्कान को आलोक की याद आती है, वो उसे कॉल कर देती है, तुरंत कॉल कट कर देती है। लौट के तुरंत ही आलोक का फ़ोन आता है, वो उससे पूछता है कि तुमने कॉल की थी? वो साफ मना कर देती है, कहते हो कि नहीं तो मैं आपको रात में फ़ोन क्यों करूँगी? तब वो कहता है कि अच्छा मुझे लगा इसलिए मैंने तुम्हें कॉल कर लिया। वो कहती है कि हाँ ये टच स्क्रीन फ़ोन भी ना पता नहीं कब किसको कॉल लग जाए। तभी करिश्मा सुनती है सामने से किसी लड़की की आवाज़ आती है, वो उसके बारे में पूछने लगती है, तब वो कहता है कि हाँ चीनी है, जैसा नाम है बस वैसे ही वो खुद भी है, बहुत प्यारी है, मेरे पास यहाँ पे कभी कभी आ जाती है टाइम स्पेंड करने के लिए। वो जानबूझकर उसे जेलस करने की कोशिश करने लगता है। मुस्कान यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा जेलस होने लगती है, तब वो उसे पूछता है कि आर यू जेलस?
करिश्मा।
तब वो कहती है नहीं मैं क्यों जेलस होंगी। तब वो उसे हँसते हुए बताता है कि चीनी यहाँ पे दस साल की एक लड़की है जो बहुत ही प्यारी है और मेरे पास कभी कभी मैथ सीखने के लिए आ जाती है। वहीं दूसरी तरफ़ दिव्यानी बताती है अक्षरा को कि नक्श कुछ भी नहीं खा रहा है। ना अक्षरा सोचती है कि वही उसे खिलाएगी, लेकिन नैतिक उसे मना कर देता है साफ साफ ही कोई ज़रूरत नहीं है, जब उसे भूख लगेगी तब वो खुद खाएगा। मोहित उसे समझाने की कोशिश करता है, लेकिन यहाँ मोहित की भी बात वो नहीं समझता। ये कह देता है कि मुझे तो यही डर है कि बड़ा होके कहीं इतना बड़ा ही वो ज़िद्दी ना बन जाए। जब नैतिक ऐसे कह देता है तब उसकी बात सुन के सभी लोग एकदम शांत पड़ जाते हैं।
जिसके बाद नक्श को जब रात में बारह बजे के बाद भूख लगती है तो वो सोचता है कि अभी कोई भी नहीं है, अब मैं जाके कुछ खा लेता हूँ। यहाँ पे काफ़ी चालाकी वो दिखा रहा है, तभी नैतिक उसे आवाज़ देता है और उसका हाथ पकड़ के एक तरफ ले जाता है। तभी घर के बाकी सारे लोग भी आ जाते हैं और सब लोग नक्श को हैप्पी बर्थडे गा के विश करने लगते हैं। तब वो सबसे पूछता है कि आप सब मुझसे नाराज़ नहीं हो? सब लोग हंस देते हैं और कहते हैं कि बिल्कुल भी नहीं। तब नैतिक कहता है कि कोई भी पिता अपने बेटे के जन्मदिन के दिन उससे नाराज़ हो सकता है क्या? तब वो कहता है कि पापा तो फिर क्या आज के बाद फिर आप नाराज़ हो जाओगे? तब वो कहता है कि नहीं, बिल्कुल भी नहीं। सब लोग बहुत ज़्यादा खुश हैं, स्पेशली नक्श। वो अपना केक कट करता है और अपने नानी के यहाँ भी फ़ोन करके सारी बात उन्हें बताता है। अगली सुबह करिश्मा अपना बर्थडे प्लान सबको बताती है कि वो किस तरह से नक्श का बर्थडे सेलिब्रेट करेगी और किस तरह से वो अकेले ही जाएगी, क्योंकि वो ऑर्गेनाइज़र है सारे बच्चों को लेके। सब लोग चिंता करते हैं कि वो अकेले जा रही है।